जन सुनवाई, जब मजदूर जान चुके थे कि सरकार तो उनके मजदूरी पूरी देती है लेकिन जो अधिकारी और पंचायत के लोग मजदूरों को मजदूरी देते थे वे ब्रश्टाचार करते थे मजदूरों को समझ आ गया कि यह मामला केवल मजदूरी का ही नहीं है अब मजदूरों ने सरकारी रिकॉर्ड को देखने की मांग की लेकिन सरकारी अफसर रिकार्ड दिखाने के लिए तयार नहीं थी इसलिए संगठन ने तैय किया कि वे छेत्र के गाउं में सभी लोगों को सरकारी कारेों के भ्रष्टाचार के बारे में बताएंगे इसके लिए संगठन ने कई जन सुनवाई की थी कोट किराना की जन सुनवाई पहली जन सुनवाई 2 दिसंबर 1994 को आयोजित हुई इसका विशय था 1993-94 में पाली जिले की रायपूर पंचायत समिती की कोट किराना और बगदी कल्याण ग्राम पंचायतों में किये गये विकास कारे इस जन सुनवाई में कई गाउं के लोगों ने भाग लिया और राजस्तान के प्रसिद्ध बुद्धिजीवी और समाज सेवी भी इस सुनवाई में उपस्तित रहें लेकिन किसी भी प्रशासनिक अधिकारी ने इस सुनवाई में भाग नहीं लिया इस जन सुनवाई में सैकडो लोगों के सामने उन सो लोगों के नाम पढ़े गए जिन्होंने सरकारे रिकॉर्ड में विबिन विकास योजनाओं में कारिक किया था और जिनको काम के बदले भुगतान किया गया था लेकिन अनेक लोगों ने इस बात को वहाँ आकर प्रमारित किया कि ना तो कभी उन्होंने इन योजनाओं में कारिक किया और ना ही उनको कभी मजदूरी का भुगतान किया गया मस्टर रॉल में ऐसे लोगों के नाम भी जुड़े हुए थे जो कई साल पहरे परलोग सिधार गये यहां यहां भी दिखाया गया कि बिजली फिटिंग के जिन बिलो का भुकतान सरकारी रिकॉर्ड में दर्ज था वो भवन बना ही नहीं था ऐसी अनेक अनेमित ताएं और ब्रस्टाचार की कई परते इस पहली जन सुनवाई में खुली इसके बाद कई जन सुनवाई हुई और इनमें भी इसी प्रकार के ब्रस्टाचार उजागर हुए सूचना के अधिकार की मांग शुरू में आंदोलन की मांग केवल नियुनतम मजदूरी के सही भुकतान से जुड़ी थी लेकिन पाँच जन सुनवाई के बाद मजदूर विकास के कामों के सारे रिकॉर्ड को देखने की मांग कर रहे थे वे मांग कर रहे थे कि लोगों के जिंदिगी से जुड़े कामों के सरकारी रिकॉर्ड की सूचना सभी लोगों को मिलनी चाहिए सरकारी अफसर रिकॉर्ड को छुपा कर रखते थे इन छुपे हुए रिकॉर्डों में ब्रष्टाचार के मामले भी छुप जाते थे इस बात को संगठन ने समझ लिया था मजदूरों का मानना था कि उनसे जुड़े कामों के रिकॉर्ड देखना उनका हक है अब उनको यहा कानूनी रूप से चाहिए था आगे चल कर इसी मांग को सुचना के अधिकार की मांग के रूप में रखा गया सुचना के अधिकार के लिए संगठन ने बहुत प्रयास किये लेकिन जब सरकार ने उनकी मांग नहीं मानी तो सन 1997 में संगठन ने राजधानी जैपूर में एक बेमियादी धर्ना शुरू किया इस धर्ने में राज्य के अलग-अलग शेत्रों के लोगों ने हिस्सा लिया यह धर्ना 26 मई 1997 से 14 जुलाई 1997 तक पूरे तिरपन दिन तक चला इस धर्ने का अंत बड़े ही नाटकिय धंग से 14 जुलाई 1997 को हुआ सरकार ने बताया कि उसने एक साल पहले ही आंदोलन की मांगो के अनुसार नियम बना दिया था इस नियम के अनुसार राजस्थान के आम आदमियों को पंचायतों से बिल, वाउचर्स, मस्टरोल और अन्निविकार संबंधी दस्तावेजों को देखने और उनकी फोटो कॉपी लेने का अधिकार प्रदान किया गया था राजस्थान के साथ ही सूचना के अधिकार की मांग दूसरे राज्यों में चल रही थी देश के कई राज्यों में सूचना के अधिकार को लागू किया गया इसकी सूचि इस प्रकार है पूरे प्रदेश में 2005 से सूचना का अधिकार अधिनियम लागू हुआ इस प्रकार राजस्थान में चले सूचना के अधिकार आंदोलन ने एक लंबे शांती पूर्ण संघर्ष के बाद सफलता प्राप्त की 16.1.3 शांती के लिए आंदोलन उपर दिये गये सामाजिक आंदोलनों की तरह ही पूरी दुनिया में शांती के लिए महत्वपूर्ण आंदोलन किये गये इन आंदोलनों ने युद्धों को रुखवाने में और अंतराष्टी शांती की दिशा में महत्वपूर्ण भूमिकादा की आमतर पर शांतिया अंदोलन उन अभियानों और संगठित प्रयासों को कहते हैं जिनके द्वारा किसी युद्ध को खत्म करवाने युद्धो के दौरान हो रही इंसा को रुखवाने तथा हत्यारों की होड को रोकनी की कोशिस की जाती है शांती आंदोलन का व्यापक लक्ष दुनिया में पर्माणु हथियारों जैसे खतरनाख हथियारों पर प्रतिबंद लगवाना तथा पूरी दुनिया में युद्ध को रुखवाना है शांती आंदोलन के तहट लोग तरह तरह के संग्ठन बनाकर शांती की वकालत करते हैं शांती सीविर लगाना, चुनाओं में युद्ध का विरोध करने वाले उमिद्वारों का समर्थन करना तथा विभिन सरकारों की सुरक्षा एवं नीश अस्त्री करन की नीतियों का आलोचनात्मक अध्यन करना शांती आंदोलन के मुख्य कारे हैं परमाणू हथियारों के प्रसार विरोधी आंदोलन जापान में 1945 में अमेरिका द्वारा गिराए गए दो परमाणू भम से हुए भयानक नुक्सान को जेल रहा था इसलिए जापान में परमाणू हथियार विरोधी आंदोलन काफी सक्रीता से फैला 1954 में जापान के लोगों ने परमाणू और हाइड्रोजन भम का विरोध करने के लिए एकिकृत परिशत का गटन किया जापान के लोगों ने प्रशांत शेत्र में परमाणू हथियारों के परिक्षन का विरोध किया उन्होंने परमाणू हत्यारों के परिक्षन के खिलाफ 35 लोगों के हस्ताक्षर करवाए परमाणू हत्यारों के खिलाफ यह पहला बड़ा प्रयास था